हाथी और दर्जी। एक दफा का जिक्र है कि एक दर्जी अपनी दुकान में बैठा कपड़े सी रहा था कि अचानक से वहां एक हाथी का बच्चा आ गया और अचानक ऊंचा ऊंचा बोलने लगा। दर्जी ने उसको एक रोटी का टुकड़ा दिया। वहां थी हमेशा दर्जी की दुकान पर आता था। एक दिन हाथी आया, लेकिन दर्जी ने उसको रोटी के बजाय सुई चबा दी। हाथी भाग गया। अगले दिन हाथी फिर आ गया, लेकिन उसकी सूंड कीचड़ से भरी हुई थी और उसने अपनी सूंड से कीचड़ दर्जी के कपड़ों पर फेंक दिया। दर्जी के सारे कपड़े खराब हो गए। दर्जी सर पकड़कर रोने लग गया। इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि जैसा करोगे वैसा भरो।